इस पीच्वल वर्ड में आप सभी कहार्दिक स्वागत है अभिनन्दन है सूखा बगीचा सपने में देखना सूखा बगीचा सपने में देखना एक अशूप सपना होता है हमें सपने क्यों आते हैं इसके पिछे कारण होता है हमारा जो सरीर होता है पंच महाभूता तो चिती जलपावा गगन समीरा से मिलकर बना हुआ होता है और इसे ही प्रांट सक्ती बोलते है प्रांट सक्ती के उपर में आत्मा का वास होता है जब हम निद्रा वस्था में होते हैं तो हमारा सरीर सो जाता है परन तो हमारी आत्मा जागरी तवस्था में होती है हमारी आत्मा के कारण हमारी जो बुद्धी जो होती है वो तीन तरकी होती है जो चेतन और चेतन अती चेतन कर लाती है जो भूत काल में के गयकार या वरतमान काल में हम जो कारे करते हैं को जोड़ कर एक समुचित फल सोफनफल के माद हम से बताने की कुशिस करती है यह संकेद देती है कि आने वाला भविश्य हमारा कैसा होगा अगर हम अच्छे कारे करते हैं तो अच्छे सोफनफल आते हैं तो सुखा बगीचा सपने में देखना एक असुप सपना होता है आने वाले समय में विपत्य और समस्या का अचानक आगमान होगा आपकी जीवन पे यहां बिना बुलाया महमान टाइप के आपके जीवन में विपत्य और समस्या का आगमान हो जाएगा। गुप्त सत्रु अचानक हाभी हो सकते हैं आप पे तो आप थोड़ा समल करहिए तो कुल मिला करिया एक असुप सपना है और इस असुप सपना के नकरात्मक प्रभाव को दूर करने के लिए आपको गैंतरी मंतर का जाप करना चाहिए शीव जी के पंचाक्षी मंतर ओम नमस् इसके सकरात्मक प्रभाव आपके जियुए उन पर अधिक से अधिक देखने को मिले इस पीचोल और चैनल पर बहुत सारे सपनों का मिनिंग बताया गया है आप प्लीस इसमें विजिट किजिए और बहुत सारे सपनों का मिनिंग जाने है और उसका लाब उठाईए अगर यह विडियो अच्छी लगी हो तो प्लीस इस पीचोल और चैनल को सस्क्राइब कीजिए लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और कमेंट के माध्यम से मुझे जरूर बताईए किया विडियो कैसी लगी आपको और इससे सम्मंदीत को यह और सपना देखते हैं तो वहाँ भी मु करभी को सद बुदी दे, सद मार्क पदान करें